हाँ जी, ध्यान दीजिए, आज जो टॉपिक हम करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, इसमें से आपके एग्जाम में ना क्वेश्चन आना ही आना है, रीजन बेस्ड क्वेश्चन। अब रीजन बेस्ड क्वेश्चन क्या होता है, इसके अंदर हमारा ratio पे क्या इंपैक्ट पड़ता है कुछ एक्टिविटी करने की वजह से, वो बताना है। और जो ये कॉन्सेप्ट कर रहा हूं, हमने क्या देखा था ratio के अंदर कि ratio हमारा कितने टाइप का हो सकता है। आपका एक था लिक्विडिटी ratio, एक था आपका solvency ratio, activity ratio and profitability ratio. ये जो हम कॉन्सेप्ट कर रहे हैं ये सब पे लगेगा। रीजन बेस्ड क्वेश्चन ये इस तरीके से मैं कराऊंगा कि कोई भी ratio आ जाए, अगर आपको ratio का नॉर्मल क्वेश्चन सॉल्व करना आता है तो रीजन भी बता सकते हो। अब रीजन बेस्ड क्वेश्चन में अभी तक हम जो बेस लेके चलेंगे ना, वो मैं लेके चलूंगा करंट एसेट्स, यानी मैं current ratio और एक क्विक ratio पे बेस पे सारे क्वेश्चन करूंगा, और इसके अलावा जो भी ratio है आप इसी बेसिस पे कर सकते हो। सबसे पहले आपको रीजन में समझना होगा, जैसे अगर मैं बताऊं आपको current ratio का फॉर्मूला, तो करंट एसेट्स अपॉन में, यानी आपको डिवाइड में गिवन है। और मुद्दे की बात आपको एक चीज समझना है कॉन्सेप्ट, अगर ये समझ में आ गया तो कोई पॉइंट्स ही नहीं रहता इसके अंदर। फिर मान लो सपोज करो मैं यहां लिखूं, सपोज करते हैं कि पांच बटे में तीन लिखा मैंने। अब यहां पे पांच भी है और तीन भी है। आपको एक चीज सबसे पहले क्या पता होना चाहिए कि डिवाइड में नीचे जितना ज्यादा हम इंक्रीज करते जाएंगे ना अमाउंट को, तो उससे हमारा कम होता जाएगा। जैसे अभी तीन है, या सपोज करो दो ले लेते हैं, ठीक है, तो अभी आएगा 2.5। लेकिन अगर मैं तीन ले लूंगा तो 2.5 नहीं आएगा, 1 पॉइंट समथिंग आ जाएगा। यानी सिंपल सा मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट है कि भाई आप डिवाइड में जितना ज्यादा डिजिट को बढ़ाओगे ना, ratio क्या होगा, कम होता। ratio यानी आपका आंसर कम आता जाएगा। अगर मैं डिवाइडेड बाय चार कर दूं तो और कम हो जाएगा। तो पहले तो ये छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ में आया ना आपको कि डिवाइड में हम जितना ज्यादा बढ़ाएंगे उससे हमारा ratio पे क्या इंपैक्ट, यानी आंसर क्या होता जाएगा, डिक्रीज होता जाएगा। और दूसरा अगर मैं बोलूं ऊपर अगर मैं बढ़ाता जाऊं, अगर मैं ऊपर बढ़ाता जाऊं तो उससे क्या होता है बताइए, उससे हमेशा परसेंटेज बढ़ेगा। जैसे अभी दो बटा पांच है तो आपका जवाब आएगा सर ये तो ढाई आएगा। लेकिन अगर मैं बोलूं कि बताओ दस बटे पांच हो तो पांच, दस बटे पांच, सॉरी दस बटे दो, मैंने दोनों बढ़ा दिया था, दस बटे में दो हो, टेन अपॉन में टू हो तो आंसर इज, यानी अपर डिजिट पे अगर बढ़ाते हो इंक्रीज होता है, लोअर डिनोमिनेटर में अगर आप चेंज करते हो डिक्रीज होता है। मैं बढ़ाने की बात कर रहा हूं, तो मैंने अभी जो आपको कॉन्सेप्ट समझाया है वो प्रोस्पेक्टिव बढ़ाने से था, ठीक है ना। अगर यहां बढ़ाओगे तो ratio पे क्या फर्क पड़ेगा, मैं एक एक करके बताता जाता हूं। मान लो मैंने केस बना देता हूं, या फिर मैं अगर यहां पे प्लस करता हूं ऊपर की साइड तो क्या होगा, और अगर नीचे की साइड प्लस करूं मैं, दोनों नहीं अलग अलग, मैं एक एक पॉइंट लेके चल रहा हूं, ऐसा मत बोलना सर नीचे और ऊपर दोनों जगह प्लस हो गया तो उसको लेके चलेंगे। अभी मैं वन साइडेड लेके चल रहा हूं, फिर टू साइडेड पे आएंगे, ठीक है ना। और मान लो अगर मैंने सिर्फ और सिर्फ नीचे की साइड प्लस किया तो ये तो प्लस के इस एस्पेक्ट से हो गया। अब मैं माइनस के एस्पेक्ट से लेके चल रहा हूं। मान लो ऊपर अगर माइनस किया, सिर्फ वन साइडेड है तो ऊपर माइनस करेंगे तो वैल्यू कम हो जाएगी ऊपर, और नीचे वही रहेगा तो ratio पता है क्या हो जाएगा, कम आ जाएगा। जैसे मान लो अभी पांच बटे दो था तो आपने बोला सर ढाई है, मैंने बोला मैं सिर्फ ऊपर कम करूंगा। अगर मैंने बोला ऊपर कम करूंगा, ऊपर माइनस वन कर देते हैं तो ऊपर क्या आ जाएगा आंसर। यानी ऊपर डिक्रीज जब करेंगे ना हम, उससे इंपैक्ट क्या आने वाला है बताओ, ratio डाउन होगा। तो यानी इस वजह से ratio क्या होगा, डाउन होगा, ठीक है। सेम अगर मैं नीचे डिक्रीज कर दूं तो ratio क्या हो जाएगा, यानी ये रिलेशन है कुछ इस तरीके से, और इंक्रीज होगा, ठीक है ना। ये मैं अभी जो कॉन्सेप्ट बताया मैंने कैसे बताया, वन साइडेड चेंजेस, सिर्फ वन साइडेड चेंजेस। एग्जाम्पल देखो, मुझे बताना। मान लेते हैं मेरा सी, सी आर जो है वो टू बाई वन है, टू बाई वन मान लेते हैं, या फिर मान लेते हैं थ्री बाई फाइव मान लेते हैं, ठीक है। एक ratio दे दिया थ्री बाई फाइव, एक ऐसा ratio है। मान लो मैंने फिक्स एसेट्स खरीदा, अगर मैंने फिक्स एसेट्स को खरीदा होगा तो जैसे मशीनरी खरीदा तो मशीनरी आ जाएगा। क्या मशीनरी करंट एसेट्स का पार्ट है? क्या करंट लाइबिलिटी का पार्ट है? नहीं है, लेकिन पेमेंट भी जाएगा खरीदने पे, तो जब पेमेंट जाएगा तो कैश तो कम होगा। तो इंपैक्ट कहां पड़ रहा है, दोनों साइड पड़ रहा है या सिर्फ एसेट्स पे? और जब हम एसेट्स को खरीद रहे हैं तो माइनस होगा, और वन साइडेड जब माइनस करते हो और ऊपर जब माइनस करोगे तो ratio क्या होगा? तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए अगर कंपनी ने फिक्स एसेट्स को खरीदा है तो बोलोगे ratio डिक्रीज होगा। Ratio क्या होगा हमारा? समझ में आ रहा है ना कैसे डिक्रीज हुआ? लॉजिकली भी समझना है आपने, ऐसा नहीं कि भाई तुक्का मार देना है। क्वेश्चन नंबर वन में क्योंकि यहां माइनस होगा। दूसरा मैं क्वेश्चन बोल रहा हूं यहां पे, मैंने क्या करा, लोन ले लिया, लॉन्ग टर्म लोन लिया या डिबेंचर इशू कर दिया, लोन ले लिया, तो लोन लेने से कैश आएगा तो एसेट्स पे फर्क पड़ेगा, लेकिन लाइबिलिटी पे फर्क पड़ेगा क्या? ये करंट लाइबिलिटी और लोन हमेशा कौन सा होता है? नॉन करंट यानी लॉन्ग टर्म होता है। तो यानी अगर हम लोन लेंगे तो बिल्कुल एसेट्स पे फर्क पड़ेगा और एसेट्स क्या हो जाएगा, अब ratio क्या होगा?
इंक्रीज। अब ratio क्या होगा? यानी सिंपल सी बात है, अगर अपर साइड में आप प्लस करोगे तो ratio भी बढ़ेगा और अपर साइड में अगर माइनस करोगे तो ratio भी घटेगा। अब देखो, मान लेते हैं मैंने क्या करा, सपोज करो एक क्रेडिटर था, ठीक है, मैंने उधार मान लेते हैं कि मेरा लाइफ करंट लाइबिलिटी बढ़ गया, सपोज करो किसी भी रीजन की वजह से, वैसे तो बहुत सारे रीजन है, लेकिन मैंने बोला लोन को कन्वर्ट कर दिया मैंने क्रेडिटर में, लोन को कन्वर्ट कर दिया, और आपको अच्छे से याद होगा मैच्योर डिबेंचर या मैच्योर जिस साल होता है वो करंट लाइबिलिटी का पार्ट बन जाता है। तो मान लेते हैं कि करंट लाइबिलिटी में मैंने कन्वर्ट कर दिया, अगर करंट लाइबिलिटी में कन्वर्ट किया है मैंने तो करंट लाइबिलिटी क्या होगा? प्लस हो जाएगा। इसको अभी हटा देते हैं, अगर ये बढ़ रहा है ratio पे क्या फर्क पड़ेगा बताओ?
डिक्रीज।
ratio क्या होगा भाई? हर किसी को समझ में आ रहा है ना कि ratio डिक्रीज होगा क्योंकि डिनोमिनेटर में बढ़ा रहे हो। सेम ऐसे मैं बोल सकता हूं कि मेरा जो क्रेडिटर था ना पहले छह महीने के लिए था, अब वो क्रेडिटर एक साल के लिए बन गया है, तो लॉन्ग टर्म बन गया ना क्रेडिटर। तो तो क्रेडिटर पहले छह महीने के लिए था, अब कितने महीने का बन गया? एक साल से ज्यादा के लिए बन गया या एक साल के लिए बन गया, लॉन्ग टर्म हो गया है। तो हमारा नीचे की साइड में करंट लाइबिलिटी क्या हो जाएगा? माइनस होगा। लॉजिक समझ रहे हो क्यों? क्योंकि भाई पहले करंट लाइबिलिटी का पार्ट था क्रेडिटर, अब नहीं है तो क्या होगा? जब माइनस होगा नीचे तो ratio पे क्या फर्क पड़ेगा? यानी नीचे जो हमारा रिलेशन है ना वो कैसा है हमारा? इनवर्स रिलेशन कह सकते हो कि यानी अगर हमारा नीचे की साइड हम अगर यहां पे प्लस करते हैं तो ratio डिक्रीज होगा, जैसे मैंने यहां कहा है प्लस करेंगे तो ratio, और अगर माइनस करेंगे तो ratio. तो ये छोटी सी बात समझ में आई आपको? ठीक है, ये पहला एस्पेक्ट था वन साइडेड एरर। ये कौन सा एस्पेक्ट था हमारा कि वन साइडेड। पीछे से मैट भी ओपन कर लो। नेक्स्ट पार्ट पे चलें। अभी वन साइडेड एरर देखा और वन साइडेड में अब एक और पार्ट देखते हैं। वन साइडेड में यहां पे था या तो सिर्फ इंक्रीज हो रहा था या फिर ओनली डिक्रीज हो रहा था। सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, ये हमने देख लिया। आप केस नंबर टू देखते हैं। मान लेते हैं सी आर है, सी आर का फॉर्मूला वही है, सी ए अपॉन में C L is equal to हमारा मान लेते हैं कि ये हमने ratio रख दिया दस बटे में पांच रख दिया सपोज करो। अब मान लो मैं स्टॉक खरीदता हूं कैश में, अगर मैं कैश में स्टॉक खरीदूंगा तो स्टॉक आएगा और कैश चला जाएगा, यानी यहीं पे प्लस भी होगा और यहीं पे माइनस भी होगा। समझ रहे हो बात को? जैसे ही मैंने स्टॉक खरीदा तो क्या होगा, कई बार ऐसा हो सकता है कि प्लस भी करंट एसेट्स में हो रहा हो और माइनस भी हो रहा हो। तो इस दस रुपए में मान लो पांच रुपए प्लस हुआ, पांच माइनस हुआ, तो दस का दस ही रह गया ना। तो ऐसे सिचुएशन में जब वन साइडेड ही प्लस हो रहा हो और वन साइडेड ही, तो नो चेंज होगा, है ना? कोई बदल सकता है कुछ? सेम अगर मैं बोलूं कि मेरे क्रेडिटर के अंदर मैंने बीपी को कन्वर्ट कर दिया क्रेडिटर में, तो बीपी घट गया, सॉरी बीपी को कन्वर्ट कर दिया या क्रेडिटर को कन्वर्ट कर दिया बीपी में, हम मान लेते हैं क्रेडिटर को कन्वर्ट करेंगे बीपी में, क्रेडिटर माइनस और बीपी, क्या फर्क पड़ेगा बताओ? कुछ भी नहीं। तो वन साइडेड एरर में ये भी वन साइडेड चल रहा है, एरर मैं गलत वर्ड यूज कर रहा हूं, एरर नहीं, basically changes, one sided changes में, वन साइडेड चेंजेस में अगर सेम साइड पे, सेम साइड पे अगर प्लस और माइनस होता है तो ratio का रिजल्ट क्या होता है? नो चेंज। समझ में आई बात आपको? दो एस्पेक्ट हम खत्म कर चुके हैं, दो और रहता है, सारे क्वेश्चन देखना फटाफट हो जाएगा फिर।
भैया जो ये नीचे चेंज करे हैं ये दोनों करंट एसेट्स या करंट लायबिलिटी की होनी चाहिए।
हाँ बिल्कुल, एक साइड जैसे कि या तो ऐसे हो जाए या फिर करंट लाइबिलिटी में ऐसा कोई पॉइंट दिखे आपको, तब नो चेंज में आ जाता है आंसर। आप खुद ही ऑब्जर्व करो, मैं नहीं बता रहा नो चेंज होगा ही, नो चेंज, एक बार प्लस करोगे एक बार माइनस करोगे तो इंपैक्ट तो जीरो ही हो गया ना उस हिसाब से। अब थर्ड देखते हैं बोथ साइड, ठीक है ना, C R is equal to C A upon में सी एल, मान लेते हैं टू बाई थ्री या आपको मान लेते हैं फोर बाई थ्री मान लेते हैं सपोज करो, ठीक है ना। ऐसे सिचुएशन में कई बार हो सकता है दोनों साइड ही चेंज हो, और दोनों साइड चेंज का मतलब है दोनों साइड या तो माइनस हो सकता है या तो प्लस हो सकता है। सर एक बार एग्जांपल दे देता हूं फिर समझेंगे कि इंपैक्ट क्या आएगा। मान लो मैंने उधार माल खरीदा, तो जब उधार माल खरीदेंगे तो स्टॉक पे क्या फर्क पड़ेगा बताइए?
प्लस हो जाएगा।
यानी करंट एसेट्स प्लस होगा। और उधार माल खरीदने से क्या बन गया, यानी यहां भी प्लस हो रहा है, यानी दोनों साइडेड चेंजेस हो रहा है। तो क्या होगा, हम रिजल्ट तो अभी बाद में देखेंगे, पहले समझ में आया दोनों साइड चेंज हो सकता है, पॉसिबल है। सेम मान लो मैं क्रेडिटर को पेमेंट कर दूं तो क्या ये करंट एसेट्स क्या होगा, करंट एसेट्स का कौन सा कंपोनेंट पे फर्क पड़ेगा, कैश माइनस हो जाएगा, या बैंक है तो बैंक माइनस हो जाएगा। और लाइबिलिटी पे फर्क पड़ेगा क्या? पड़ेगा।
जब आप क्रेडिटर का पेमेंट करोगे तो क्या होगा, लाइबिलिटी भी कम हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? तो यानी पॉसिबिलिटी है कि दोनों साइड प्लस भी हो जाए और पॉसिबिलिटी है कि दोनों साइड माइनस। <clears throat> अब इसमें ध्यान से देखना, इंपैक्ट पता है कहां आता है ज्यादा? इंपैक्ट जो होता है जहां कम होता है ना वहां इंपैक्ट ज्यादा होता है। अगर मैं बोलूं इसको प्लस हो गया प्लस हो गया, तो इंपैक्ट कहां आ रहा होगा पता है? यहां तीन है ना, कम डिजिट है ना, यहां चार है और यहां तीन, तो जो वैल्यू कम होता है वहीं पे इंपैक्ट ज्यादा स्पीडली पड़ता है हमारा। अब मान लेते हैं कि मैंने क्या कहा, अभी ratio अगर मैं कोई सिंपल सा ratio ले लेता हूं, चलो टू, आपने बोला सर इसका आंसर तो टू आएगा, मैं दोनों साइड एक एक प्लस कर देता हूं या दोनों साइड ना दो दो प्लस कर देता हूं, फोर और टू, यहां भी दो प्लस कर दिया, यहां भी दो प्लस कर दिया। अब रिजल्ट क्या आएगा बताओ? रिजल्ट क्या आएगा? छह डिवाइडेड बाय चार, वन पॉइंट फाइव। <clears throat> समझना बात को सर, दोनों साइड हमने प्लस किया, मैंने कहा जहां कम होगा वहां इंपैक्ट ज्यादा आएगा, यानी मेरे कहने का मतलब है भाई प्लस तुम दोनों साइड कर तो रहे हो, लेकिन कम ये डिजिट है तो यहां ज्यादा फर्क पड़ेगा। अगर आपको पता है कि नीचे ज्यादा फर्क पड़ेगा अमाउंट में और वो भी प्लस के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ratio क्या होता है? रिजल्ट देखो आपके सामने, मैंने दोनों साइड ही प्लस किया ना, तो रिजल्ट क्या आ गया हमारा? डिक्रीज। अगर मैं माइनस करूंगा तब भी इंपैक्ट कहां आएगा ज्यादा? जहां वैल्यू कम होता है हमेशा इंपैक्ट वहीं पड़ता है। चलिए मैं माइनस का एक एग्जांपल ले लेता हूं। फोर बाई क्या था? टू था ना, मैं दोनों साइड में एक एक रुपए माइनस कर देता हूं। अभी रिजल्ट क्या था आपका? दो। इंपैक्ट सबसे ज्यादा कहां पड़ेगा? दो रुपए पे, यानी डिनोमिनेटर में पड़ेगा या अपर साइड में पड़ेगा? यहां पड़ेगा। क्यों पड़ेगा भाई कम? क्योंकि यहां वैल्यू कमजोर को हर कोई दबाता है, वही कहानी है यहां पे, ठीक है ना। तो जो कम है वहीं ज्यादा फर्क पड़ने वाला है। अब मैं दोनों साइड ना एक एक रुपए माइनस करता हूं, चार बटे में दो, इधर भी एक माइनस इधर भी एक माइनस, तो क्या आ गया? थ्री बाय ratio क्या आ गया? आपको पता है कि नीचे कम कर रहे हो, मैंने बताया अगर नीचे आप माइनस को क्या करोगे, कम करोगे, तो ratio क्या होगा? तो वही तो हुआ, पहले दो था अब कितना आ गया? यानी अल्टीमेटली वन साइडेड वाला कॉन्सेप्ट तो लिंक ही है। आपने समझना होगा कि भाई फर्क कहां पड़ता है ज्यादा, ठीक है ना। तो इसका मतलब मैं सिंपली इसको लिख सकता हूं, अगर मुझे लिखना हो तो मैं ये आपको इजीली समझा भी सकता हूं, इजीली बता सकता हूं कि पता है कहां मोर इंपैक्ट कहां पड़ेगा। यहां बताइए मोर इंपैक्ट कहां पड़ेगा? जहां पे वैल्यू क्या होगा,
कम।
लेस होगा। अब आपको पता है कि अगर नीचे बढ़ेगा तो इंपैक्ट ज्यादा प्लस नीचे पड़ेगा तो ratio कम ही होगा भाई, समझ रहे हो ना बात को। और नीचे अगर घटेगा तो नीचे के वैल्यू को जितना कम करते जाओगे ratio भी क्या होता जाएगा। जब किसी संख्या को, किसी अमाउंट को डिवाइड हम ज्यादा से करेंगे ना तो जो वैल्यू निकल के आएगा वो क्या आएगा, हमेशा कम आएगा। और अगर उसे डिवाइड हम कम से करेंगे तो वैल्यू ज्यादा आएगा। ये तो सिंपल सी बात है, ठीक है ना। <clears throat> मैंने इस केस के अंदर कहां पे रखा था कम वैल्यू, लेस वैल्यू कहां था हमारा, तो अगर दोनों साइड प्लस हो रहा हो तो ratio क्या होगा, डिनोमिनेटर में ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, डिनोमिनेटर ज्यादा बढ़ेगा, कम वाली वैल्यू ज्यादा बढ़ेगा, और नीचे ज्यादा बढ़ने का मतलब ratio. समझ में आई बात। अब बात करते हैं हम अगेन, अगर हम माइनस कर दें तो माइनस करेंगे तो यहां भी माइनस होगा और यहां भी माइनस होगा, इंपैक्ट ज्यादा नीचे पड़ने वाला है और नीचे की वैल्यू को डिवाइड कम से करोगे तो ratio, समझ में आई बात आपको। और ये सिर्फ इस पे इंपैक्ट इस पे नहीं आने वाला, जितने भी क्वेश्चन है ratio के अंदर सब पे ये रूल अप्लाई हो जाएगा। मैं इस तरीके से लेके चल रहा हूं, मैं ऐसा नहीं कि भाई current ratio का एक करा दो फिर चलो क्विक ratio का भी करते हैं, एक ही बार सारा बेस ही बता देते हैं ना, सारे ratio पे अप्लाई हो जाएगा। बस हमें प्रैक्टिकल क्वेश्चन करने हैं, अगर वो आता है तो सारा कर सकते हैं फिर तो हम। अब देखो fourth case, last case fourth, मान लो current ratio मैंने दिया और वो फिर से अगेन क्या होगा, सी ए अपॉन में सी एल। और यहां पे अगर मैं आपसे बोलूं कि ratio मैं रख देता हूं, ऊपर रख देते हैं हम फाइव बाई टेन, कुछ ऐसा रख दिया। अब बताओ चेंजेस ज्यादा कहां आएगा, ऊपर। इतना समझ में आया? अगर मैं प्रूफ पहले कर देते हैं, मान लो एक एक रुपए मैं प्लस कर दूं, पहले ratio क्या है हमारा वन बाई टू है ना, यानी जीरो पॉइंट फाइव यही है। अगर मैं एक एक रुपए प्लस कर दूं, प्लस वन यहां भी कर दूं और प्लस वन यहां भी कर दूं, तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि फर्क कहां पड़ रहा होगा ज्यादा, जहां वैल्यू कम, जहां कमजोर है वहीं पे फर्क पड़ेगा, तो कहां पे ऊपर। और अगर ऊपर में प्लस हो रहा है तो ratio प्रूव करके देख लेते हैं। देखिए आप सिक्स डिवाइडेड बाई इलेवन करिए, इज इक्वल टू आ गया हमारा जीरो पॉइंट फाइव फोर। मैंने तो देखो दोनों चीजें बताया, तो पहले फाइव था पॉइंट फाइव, अब पॉइंट फाइव फोर, तो आपको अच्छे से पता है भाई पॉइंट फाइव से तो ज्यादा ही आता है। लेकिन सेम अगर मैं पांच बटे दस में ही यहां भी माइनस एक कर दूं और यहां भी माइनस एक कर दूं, पहले का आंसर क्या था हमारा जीरो पॉइंट, अब दोनों साइड माइनस कर रहे हैं और आपको अच्छे से पता है इंपैक्ट कहां ज्यादा पड़ रहा होगा, और ऊपर अगर आप माइनस ज्यादा करोगे तो ratio क्या होगा? नहीं आ रहा समझ में मेरे ख्याल, क्या होगा? प्रूफ करें एक बार, प्रूफ देखिए यहां पे क्या आएगा, चार डिवाइडेड बाय नौ, और इसको डिवाइड करके देखते हैं क्या आता है, चार डिवाइडेड बाय नौ, तो रिजल्ट आ गया जीरो पॉइंट। समझ में आई बात? तो चार ही केस बन सकते हैं, <clears throat> इससे ज्यादा कोई केस नहीं बन सकता। और मैंने लॉजिक भी बता दिया, एग्जाम में भूल भी जाओ ना, ratio आ गया तो दोनों साइड आप एक एक रुपए, सिर्फ एक एक रुपए प्लस माइनस करके देख लेना, आपको रिजल्ट पता चल जाएगा, अच्छा ये इंपैक्ट पड़ने वाला है। मैंने भी तो एक एक रुपए से ही बताया आपको। तो अगर जहां इंपैक्ट कहां आएगा, मोर इंपैक्ट अगेन, वैल्यू क्या होगा, लेस। और इस केस के अंदर हमारा क्योंकि फाइव ऊपर कम है तो इंपैक्ट ज्यादा ऊपर आएगा। अगर हमारा दोनों साइड प्लस हो रहा हो तो ratio क्या होगा, समझ में आया? और दोनों साइड माइनस हो रहा हो तो इंपैक्ट ज्यादा ऊपर आने वाला है, और ऊपर के डिजिट को माइनस करने का मतलब क्या होगा, ये चार केसेस है, पांचवा केस कोई बनता ही नहीं है। चार केसेस है, इसी पे जितने भी रीजन है वो हो सकते हैं। एक बार फटाफट से देखिए, कोई डाउट है तो। अब बुक के क्वेश्चन में चार पांच करूंगा तो सारा जो इफ और बट माइंड में डाउट है वो सारा ही खत्म हो जाएगा।